Shri Ramlala विराजमान के बाद अयोध्या में श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ती जा रही है। अलग अलग स्तर पर क्राउड मैनेजमेंट प्लान तैयार किया जा रहा है। एयरपोर्ट पर किस तरीके से क्राउड मैनेजमेंट प्लान को तैयार किया गया है, हमारे साथ DIG CISF shrikant kishore जी मौजूद हैं। सर, श्रद्धालुओं की लगातार भीड़ बढ़ रही है, एयरपोर्ट पर किस तरीके का क्राउड मैनेजमेंट प्लान तैयार किया गया है?
आप जानते हैं अमित जी, एयरपोर्ट्स की सुरक्षा हमारे अपने जो मैंडेट है उसका एक पार्ट है। 9 जनवरी को सीआईएसएफ का डिप्लॉयमेंट अयोध्या इंटरनेशनल एयरपोर्ट यानी महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट अयोध्या में हुआ और उस समय एक दिन में 2 फ्लाइट थी। उसके बाद से लगातार शेड्यूल फ्लाइट्स की संख्या बढ़ती चली गई है, क्राउड बढ़ता चला गया है। 21 जनवरी और प्राण प्रतिष्ठा का दिन यानी 22 जनवरी, ये हमारे लिए काफ़ी बिजी समय रहा है और हमें इस बात का बड़ा संतोष है कि हमारे 146 बल सदस्यों ने बहुत कठोर परिश्रम से दोनों ही दिन बहुत आ, संतोषजनक तरीके से न केवल एयरपोर्ट की सुरक्षा को सुनिश्चित किया है बल्कि एयरपोर्ट से गुजरने वाले 350 वीआईपीज को सुरक्षा प्रदान की है। इसके साथ-साथ 2 दिनों के भीतर में तकरीबन कुल मिलाकर के 125 के आसपास चार्टर फ्लाइट्स, उनकी पार्किंग, उनके सारे मूवमेंट्स का इंतज़ाम, सिटी साइड की सुरक्षा का बंदोबस्त, इन सारी चीज़ों को संभव किया है।
सर, आने वाले दिनों में जैसे श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ रही है, तब उसके तहत क्या आने वाले दिनों का प्लान तैयार किया गया है?
निश्चित रूप से हम लोग उम्मीद करते हैं कि अयोध्या में जो एयरपोर्ट है वो लगातार साइज़ में या फुटफॉल में बड़ा होता जाएगा और वहाँ पर उसके मुताबिक सिक्योरिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर, सिक्योरिटी का मैन पावर, इसको भी बढ़ाया जाएगा।
सर, नई तकनीक और नई जवानों की संख्या भी क्या आने वाले दिनों में बढ़ाई जाएगी?
बिल्कुल बढ़ाई जाएगी। और नई टेक्नोलॉजी, जैसा आप जानते हैं, अभी हम लोग अपने देश में एविएशन सिक्योरिटी में जो सबसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करने लगे हैं। कुछ टेक्नोलॉजी ऐसी भी है जो निकट भविष्य में आ जाएगी और मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि बहुत शीघ्र अयोध्या में भी ये सारी सुविधाएं मौजूद रहेंगी।
सर, और भी कुछ वीआईपीज को भी हैंडल करने का विशेष दस्ता भी वहां पर तैनात होगा कुछ?
एयरपोर्ट के भीतर में जो भी वीआईपी आते हैं उनकी सुरक्षा की जिम्मेवारी एविएशन सिक्योरिटी ग्रुप की यानी सीआईएसएफ की ही होती है और उसके लिए हमारे लोग खासतौर पर ट्रेन किए गए हैं। हमारी जो क्यूआरटी की टीम है, हमारी जो वीआईपी सिक्योरिटी की टीम है, वो हमारे फुल डिप्लॉयमेंट का एक पार्ट होता है।
तो ये थे कि श्रीकांत किशोर जी, DIG CISF, और आने वाले दिनों में भी सीआईएसएफ किस तरीके से तैयार होगी उसके लिए की गई है खास तैयारी।